सो, एक ऐसे फिनोमिना को अब डिस्कस करते हैं जो बड़ा कॉमन है। ये कहा जाता है कि trade is an engine of growth. इस चीज़ को बेसिकली लिंक किया जाता है नाइनटीन सेंचुरी से। अगर आप देखें तो उस पीरियड के अंदर नाइनटीन सेंचुरीज के स्टार्ट के अंदर बिल्कुल ज़्यादातर जो रिसोर्सेज थे या या जो इंडस्ट्री थी वो आपके पास ग्रेट ब्रिटेन में थी। लेकिन over the period of time जब कुछ रीसेंट सेटलमेंट्स आपके पास कुछ नेशंस कॉलोनिज्म से निकली, जिनमें आपके पास कनाडा था, जिनके पास आपके पास यूएसए 1776 के बाद अब हुआ, देन फिर आपके पास न्यूजीलैंड था, ऑस्ट्रेलिया था, वो बड़ा इंटरेस्टिंग केस वहाँ पे बिल्ड हुआ, जिसकी वजह से ये एक फ्रेज़ हुआ कि trade is engine of growth. वो ये था कि आपके पास ग्रेट ब्रिटेन के अंदर उस वक्त आपके पास जो प्रोडक्शन थी और जो स्पेसिफिकली पॉपुलेशन थी वो तेज़ी से ग्रो कर रही थी। सो इन दैट पीरियड आपके पास जो पॉपुलेशन की रिक्वायरमेंट्स थी उनको पूरा करने के लिए जो आपके पास न्यू सेटलमेंट्स जिन कंट्रीज़ का मैंने नाम लिया है, लार्ज अमाउंट में जो बेसिक गुड एंड सर्विसेज थी वो यहाँ से इंपोर्ट की जा रही थी। स्पेसिफिकली गुड्स की अगर हम बात करें, वो ख़ास तौर पे फूड की अगर बात करें तो एक बड़ी मिकदार में इन न्यू सेटलमेंट्स जिनको मैंने न्यू सेटलमेंट वर्ड यूज़ कर रहा हूँ उन कंट्रीज़ के लिए जिनके मैंने अभी नाम लिए हैं, यहाँ से आपके पास रॉ और फूड जो फूड और रॉ मटेरियल्स जो था वो मोस्टली इंपोर्ट होता था, और उसके बदले में यहाँ से ब्रिटेन की तरफ से, क्योंकि इंडस्ट्रियल बेस यहाँ पे थी, यहाँ से कैपिटल गुड्स वहाँ पे जाती थी। तो ये एक ट्रेड का पैटर्न था। उस वक्त आप कह सकते हैं ब्रिटेन को आप ब्रिटेन ब्रिटेन्स को आप डेवलप कह सकते हैं, और जो दूसरी न्यू सेटलमेंट्स की बात कर रहा हूँ ये डेवलपिंग कंट्रीज थी या डेवलपिंग एरियाज कह लें आप। तो आपके पास ट्रेड के पैटर्न उसी तरह थे जो हम ट्रेडिशनल थ्योरीज के पढ़ते हैं कि डेवलप्ड वर्ल्ड जो है या डेवलप्ड कंट्री जो है, ब्रिटेन जो हैं, वो उनको कैपिटल गुड्स भेज रहे हैं, इन रिटर्न टू दैट वहाँ से आपके पास फूड एंड रॉ मटेरियल आ रहा है। अल्टीमेटली जो ग्रोथ थी वो जो आपके पास डेवलपिंग एरिया की थी या न्यू सेटलमेंट्स की थी वो काफ़ी तेज़ी से हुई। आप इस बात का अंदाज़ा लगा लें कि 1813 से लेके 1915 तक आपके पास जो ब्रिटेन्स की जो पॉपुलेशन थी वो थ्री फोल्ड बढ़ी थी, थ्री टाइम्स बढ़ी थी, और उसकी जो इम्पोर्ट्स थी वो टू टाइम्स बढ़ी थी।
तो उस केस के अंदर आपके पास जो फूड आइटम्स की रिक्वायरमेंट थी वो नॉर्मली इन न्यू सेटलमेंट से ब्रिटेन अपनी पूरी कर रहे थे और इम्पोर्ट्स इनसे ही हो रही थी। एंड then एक इकोनॉमिस्ट है नर्कसे, उसने ये कहा था the export sector was the leading sector that lead the these economies into rapid growth and development. तो ये नर्कसे की सेविंग है, सेइंग है कि आपके पास जो सिंगल फैक्टर था जिसने इन न्यू सेटलमेंट्स को ऊपर किया या इनमें ज़्यादा से ज़्यादा डेवलपमेंट I, that was trade. एक जो आइडिया था जो हमें कुछ मॉड्यूल्स पहले भी डिस्कस किया हम लोगों ने कि जो इंटरनल एबिलिटी जो है वो कंट्री की मैटर करती है, and then you should opt import substitution policies और इस तरह का स्टफ। लेकिन ये इसके अगेंस्ट था। ये जो हम फ्री ट्रेड की बात करते हैं ये वो उस वजह से वहाँ पे आपके पास हाई ग्रोथ उसने अचीव की है। लेकिन ये ऐसे नहीं था, यहाँ पे कुछ फेवरेबल इन्वायरमेंट था, वहाँ पे सर्कमस्टांसेस ऐसे ऐसे थे जिसकी वजह से जो न्यू सेटलमेंट्स ने ग्रो किया रैपिडली। उनमें सबसे पहली चीज़ थी कि नेचुरल रिसोर्स काफ़ी ज़्यादा मौजूद थे। उन नेचुरल रिसोर्स को एक्सप्लोर करने करके जो है वो भेजा जाता था डेवलप वर्ल्ड के अंदर या ब्रिटेन्स के पास, और वहाँ से फिर वो इंडस्ट्री के अंदर यूज़ होती थी और चीज़ें यहाँ पे आती थी। तो अल्टीमेटली आज भी मोस्टली जो डेवलपिंग वर्ल्ड है उनके पास, डेवलपिंग कंट्रीज़ के पास नेचुरल रिसोर्स ही एक ऐसी चीज़ है जो उनके पास थोड़ी सी रिच फॉर्म के अंदर है। अदरवाइज़ उनके पास लेबर भी उस तरह से नहीं स्किल्ड फॉर्म में है, कैपिटल वैसे ही कम है। तो वो क्या कर रहे हैं, वो इस नेचुरल रिसोर्स को एक्सट्रैक्ट करके, ऑयल को एक्सट्रैक्ट करके डेवलप वर्ल्ड को बेचते हैं और वहाँ से टेक्नोलॉजिकल गुड्स या एडवांस गुड्स, इंडस्ट्रियल गुड्स मंगवाते हैं। आज आप अपना मिडल ईस्ट देख सकते हैं, ऑल दो वो हाई इनकम कंट्रीज़ हैं, लेकिन आप उनको डेवलप वर्ल्ड की फॉर्म में कहीं पे भी नहीं कह सकते, वो these are developing countries. तो I would recommend कि आप वर्ल्ड बैंक के गूगल के ऊपर जाके रैंकिंग ऑफ कंट्रीज़ के देखें कि कौन कौन सी countries according to World Bank कहाँ पे फॉल करती हैं, डेवलप वर्ल्ड कौन सी हैं, डेवलपिंग कंट्रीज़ कौन सी हैं। तो आपके पास बड़े इंटरेस्टिंग आपको जो फैक्ट्स वहाँ पे नज़र आएंगे। देन एक चीज़ ये भी हुई थी कि आपके पास जो लेबर है उसकी माइग्रेशन हुई थी from Britons to these new settlements, क्योंकि आपको पता है नई मार्केट्स बनती हैं जब नई कंट्रीज़ बनते हैं, नई इस्टेब्लिशमेंट्स जहाँ पे बनती हैं, वहाँ पे लोग जाना पसंद करते हैं क्योंकि वहाँ पे आपके पास ग्रोथ के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो स्किल्ड लेबर ख़ास तौर पे अगर आप देखें वहाँ से ब्रिटेन से उठ के, जहाँ पे ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा पूल था स्किल्ड लेबर का, वहाँ से काफ़ी ज़्यादा लेबर उठ के इन न्यू सेटलमेंट्स में गई ताकि वो नई सेटलमेंट्स का फ़ायदा उठा सके या उन कंट्री में अपने जो है वो कदम जमा सकें। देन इसी तरीके से एक बड़ा हिस्सा कैपिटल का जो ऑलरेडी डेवलप वर्ल्ड था ब्रिटेन, वहाँ से बहुत ज़्यादा पैसा या कैपिटल जिसे आप कह सकते हैं इन न्यू सेटलमेंट्स में गया, ताकि वहाँ पे लेबर सस्ती थी, नई कंट्रीज़ न्यू सेटलमेंट्स थी, वहाँ पे लेबर सस्ती थी, जो इन्वायरमेंट था बड़ा फ्रेंडली था फॉर द इन्वेस्टमेंट्स, तो कैपिटल वहाँ से उठ के वहाँ पे गया। अगर आप रिसेंटली भी अभी करंट एरा की बात करें तो यहाँ पे भी ऐसा होता है, जो डेवलप वर्ल्ड के आपके पास इन्वेस्टर्स हैं वो डेवलपिंग वर्ल्ड में आते हैं, डेवलपिंग कंट्रीज़ के अंदर आते हैं, यहाँ की चीप लेबर का फ़ायदा उठाते हैं, प्रोडक्शन करते हैं और चीज़ें ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट करते हैं और फ़ायदा उठाते हैं। This was the same case. उस वक्त क्या था कि ब्रिटेन के पास कैपिटल भी ज़्यादा था, लेबर भी ज़्यादा थी, तो बहुत ज़्यादा लेबर और कैपिटल मूव किया। इसी चीज़ को देख के जब कैपिटल और लेबर मूव हो रहे थे, ख़ास तौर पे कैपिटल, तो आपके पास इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट शुरू हो गई, आपके पास रोड्स बनना शुरू हो गए, आपके पास जो कैनाल सिस्टम था वो डेवलप होना शुरू हो गया। तो अल्टीमेटली आपके पास इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट भी शुरू हो गई। और जो सबसे बेहतरीन काम हुआ वो ये हुआ, सी ट्रांसपोर्टेशन स्टार्ट हो गई फॉर एग्रीकल्चर प्रोडक्ट, क्योंकि ब्रिटेन्स की फूड की डिमांड को बहुत ज़्यादा पूरा किया जा रहा था आपके पास through trade from from sea route. Trade हो रही थी फ्रॉम सी रूट, और आपके पास ये एक जनरल फैक्ट भी है कि सी के थ्रू जो ट्रेड होती है वो नॉर्मली सस्ती पड़ती है in comparison to the through air या आप कह सकते हैं, या थ्रू बस कह लें, या थ्रू एनी अदर मोड कह लें आप, थ्रू ड्राई पोर्ट किसी भी फॉर्म के अंदर अगर आप करते हैं तो। तो ये तो केस था जिसमें ये इस्टेब्लिश हुआ कि आपके पास वो कंट्रीज़ जिनको आज आप इस सेंचुरी के अंदर डेवलप वर्ल्ड कहते हैं, जैसे आ, मैंने अभी बात की कनाडा की बात की, आ, मैंने जो भी कंट्रीज़ बाकी चार पांच लिए नाम, ऑस्ट्रेलिया की बात की, न्यूजीलैंड की बात की, इवन साउथ अफ्रीका की बात की, यूएसए की बात की, तो ये बेसिकली स्टार्ट या डेवलप हुए with the help of trade. इस वजह से ये कॉमन फ्रेज कहा गया कि ट्रेड, एक बड़ा फेमस ये कोट है, trade is engine of growth. लेकिन ये एक्सपीरियंस था।
पिछली सेंचुरीज़ की बात की जब हमने, जब नाइनटीन सेंचुरी का एक्सपीरियंस देखा हमने। अब हम नेक्स्ट मॉड्यूल में इंशाल्लाह देखेंगे कि करंटली जो डेवलपिंग वर्ल्ड है वो क्यों नहीं ट्रेड से फ़ायदा उठा पा रहा, क्या ऐसे फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से आपके पास जिस तरह इन कंट्रीज़ ने एक्सपीरियंस किया है ग्रोथ को, हाई ग्रोथ को, हम जो करंट डेवलपिंग कंट्रीज़ है वो ऐसा क्यों नहीं कर पा रहे।